फटाफट दोस्तों देखिए, क्योंकि मैथ के बाद आपका साइंस का बारी है दोस्तों। 18 फरवरी को आपका साइंस का पेपर फर्स्ट सेटिंग और सेकंड सेटिंग दोस्तों मैं पेपर लाया हूँ और ये बिल्कुल वायरल दोस्तों, मॉडल पेपर है दोस्तों और Bihar board के द्वारा जारी किया गया है। चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं और प्रत्येक क्वेश्चन का आप आंसर जरूर देखिए, ठीक है। समतल दर्पण में होता है, ठीक है, आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, आपतन कोण परावर्तन कोण के बराबर, यानी कहने का मतलब है कोण आई बराबर कोण आर, ठीक है ना, ऑप्शन नंबर बी। दूसरा क्वेश्चन है, जब प्रकाश एक माध्यम से दूसरे माध्यम जाता है तब प्रकाश का परावर्तन होता है। दोस्तों दो का आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, प्रकाश की चाल में परावर्तन होने के कारण होता है। यानी आपसे पूछा जाए कि मान लीजिए दोस्तों एक बाल्टी है और बाल्टी में एक लकड़ी डाली है दोस्तों, लकड़ी क्यों टेढ़ी लगती है, तो ये होता है प्रकाश के अपवर्तन के कारण, ठीक है ना, ये बात याद रखिएगा, क्वेश्चन जो है आपसे पूछा जाए। क्लोरोफिल वर्णक रंग होता है जी दोस्तों, कैसा होता है, तीन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, हरा होता है। चौथा क्वेश्चन दोस्तों, रक्त में आयरन कमी से होने वाला रोग कौन है, एनीमिया होगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर सी याद करेंगे। पांचवा क्वेश्चन, स्वपोषी भोजन के लिए आवश्यक है, तो दोस्तों पांच का आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कहने का मतलब क्लोरोफिल भी चाहिए, सूर्य का प्रकाश भी चाहिए, एच टू अर्थात जल और C O two carbon dioxide और डी ऑप्शन नंबर डी होगा दोस्तों, सभी चाहिए, ठीक है ना। इनमें से कौन सा पदार्थ लेंस बनाने के लिए प्रयुक्त नहीं किया जा सकता है, दोस्तों मिट्टी का प्रयोग आप लेंस बनाने के लिए नहीं कर सकते, ऑप्शन नंबर डी। यहाँ पर आठवां क्वेश्चन है, किसी गोले दर्पण था किसी पतले गोले लेंस दोनों की फोकस दूरियां माइनस पंद्रह सी एम है, दर्पण का लेंस संभव होता है। तो दोस्तों कैसा होता है, जी हाँ आठ का आंसर होगा बिल्कुल ऑप्शन नंबर ए, दोनों अवतल होता है दोस्तों। चलिए नौ नंबर क्वेश्चन है, समान नेत्र की दूर बिंदु हो दोस्तों अनंत, याद कीजिएगा ऑप्शन नंबर डी। यदि आपसे बोले कि समान नेत्र के लिए फोकस दूरी कितनी होती है दोस्तों, तो पच्चीस से याद कीजिएगा, ठीक है। जो नेत्र निकट की वस्तु को साफ नहीं दे सकता है उस नेत्र में क्या होता है, तो दोस्तों दस का आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, दूरदृष्टि दोष। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, प्रकाश संश्लेषण के द्वारा किसकी उत्पत्ति होती है, तो ग्यारह का आंसर होगा बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी, ग्लूकोज की। नंबर क्वेश्चन है, मनुष्य के शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन है, दोस्तों ये सीधे वायरल है, पूछा जा सकता है, ऑप्शन नंबर ए लीवर होता है दोस्तों। नेक्स्ट है, क्वाइडटर अथवा घेंघा पनपता है, तो तेरह का आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, आयोडीन की कमी से, आयोडीन कमी से दोस्तों घेंघा होता है, ऑप्शन नंबर बी होगा राइट आंसर। चौदह नंबर है, मानव नेत्र में होता है, तो चौदह का आंसर क्या होगा, बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी, उत्तल लेंस की तरह होता है दोस्तों। जी हाँ, मानव नेत्र में क्या होता है, उत्तल लेंस होता है। हम लोग की आंखों में कौन लेंस होता है, उत्तल लेंस। पंद्रह, मानव नेत्र वस्तु का प्रतिबिंब निम्न से किस भाग पर बनाता है, तो पंद्रह का आंसर याद कीजिएगा फटाफट दोस्तों, ऑप्शन नंबर सी रेटिना पर, रेटिना पर ऑप्शन नंबर सी। नल प्रभाव प्रकाश की कौन सी परिघटना को प्रदर्शित करता है, तो सोलह का हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, प्रकाश का प्रकीर्णन, ऑप्शन नंबर डी।
सत्रह, एक कूलाम विद्युत आवेश कितने इलेक्ट्रॉनों में समाये आवेश के तुल्य होता है? तो सत्रह का आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी होगा छः दशमलव दो पाँच गुणे दस के पावर अठारह, यानी ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर। वीडियो को दो बार तीन बार देखिए दोस्तों और शेयर भी कीजिए। नेक्स्ट, एक एमीटर का परिसर, ठीक है, यानी रेंज बोलते हैं जीरो दशमलव तीन एम्पियर है और इस एम एमीटर के स्केल पर डिवीजनों की संख्या तीस है, तो उस एमीटर का अल्प मापांक कितना होगा? ठीक है ना, तो यहाँ पर अठारह का आंसर दोस्तों आप तोड़िएगा, ऑप्शन नंबर डी होगा जीरो दशमलव जीरो एक एम्पियर। ठीक है, थायरॉक्सिन का स्त्रवण कहाँ होता है? ठीक है ना, तो चलिए दोस्तों उन्नीस का आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए थायराइड में। बीस नंबर है मानव में डायलिसिस थैली है, तो दोस्तों बीस का आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए नेफ्रॉन। ठीक है ना, इक्कीस है भोजन का पचना किस प्रकार की अभिक्रिया है, तो इक्कीस का आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए उपचयन दोस्तों याद करेंगे। विद्युत आवेश का एसआई मात्रक क्या होता है, तो बाईस का आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी कूलाम होता है, कूलाम को सी द्वारा सूचित किया जाता है। अतिभारण के समय विद्युत परिपथ में विद्युत धारा का मान क्या होता है, तो तेईस का आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी बहुत अधिक बढ़ जाता है।
ट्वेंटी
फोर बाईस बत्तीस बावन और बासठ प्रतिरोध की चार कुंडलियों को श्रेणीबद्ध कर चौंसठ वोल्ट की एक बैटरी जोड़ा जाता है। पहली कुंडली के सिरों के बीच के विभवांतर क्या होगा, अर्थात पूछ रहा है आपसे भी का मान। श्रेणी क्रम में दोस्तों आप पढ़े होंगे आर बराबर आर वन, ठीक है, plus R two plus R three होता है। इस प्रकार रखेंगे दोस्तों और इसको सॉल्व करेंगे तो चौबीस का आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए आठ वोल्ट आएगा। एड्रेनलिन हार्मोन स्रावित होता है, तो पच्चीस का आंसर होगा बिल्कुल ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, अधिवृक्क ग्रंथि से, अधिवृक्क ग्रंथि से ऑप्शन नंबर डी होगा करेक्ट आंसर। छब्बीस नंबर क्वेश्चन, पुष्पी पादपों में लैंगिक जनन होता है, ट्वेंटी सिक्स का आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी फलों द्वारा। नेक्स्ट है निम्न में से कौन लैंगिक जनन संचारित रोग है, तो सत्ताईस का आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, कहने का मतलब गेनोरिया भी दोस्तों, गोनोरिया भी, सिफिलिस भी, एड्स भी और सभी होगा, यानी option number D correct answer. जनसंख्या नियोजन के लिए पुरुषों द्वारा उपयोग लाए जाने वाली एक सरल विधि क्या है दोस्तों? जी हाँ दोस्तों, पुरुषों द्वारा अपनाई जाती है ऑप्शन नंबर डी कॉन्डम दोस्तों, ऑप्शन नंबर डी याद करेंगे। नेक्स्ट है जनसंख्या नियंत्रण के लिए स्त्रियों द्वारा अपनाई जाने वाली एक सर्जिकल विधि कौन है दोस्तों? जी हाँ उनतीस का आंसर बिल्कुल याद कीजिएगा ऑप्शन नंबर बी स्त्री नसबंदी, स्त्री नसबंदी दोस्तों ऑप्शन नंबर बी होगा, इसको बोलते हैं ऑपरेशन, ठीक है ना। तीस का आंसर बिल्कुल सही हो दोस्तों, जी हाँ तीस का आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, सभी बिंदुओं पर समान होता है। इकतीस, फ्लेमिंग के वाम हस्त नियम में बाएं हाथ की तर्जनी संकेत करती है, तो थर्टी वन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी चुंबकीय क्षेत्र की दिशा की ओर, ऑप्शन नंबर बी याद करेंगे दोस्तों।
बत्तीस।
तीस, निम्नांकित में सबसे प्रबल लवण कौन है दोस्तों? बत्तीस का आंसर जो है option number A N S C L, जिसको बोलते हैं सोडियम क्लोराइड। तैंतीस, सरलतम हाइड्रोकार्बन कौन है दोस्तों? तो तैंतीस का आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए मीथेन, जिसका सूत्र होता है सी एच फोर।
आइए चौंतीस है, कार्बन हाइड्रोजन से संयोग कर क्या बनाता है? यानी कहने का मतलब है कार्बन का मतलब सी और हाइड्रोजन का मतलब H two, C plus H two से क्या बनता है दोस्तों आपको पता होना चाहिए। तो चौंतीस नंबर आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी हाइड्रोकार्बन। ठीक है, पैंतीस, मेंडलीव के आवर्त सारणी में छियालीस कतारों क्या कहा जाता है? तो दोस्तों मेंडलीव की आवर्त सारणी में छियालीस कतारों को ऑप्शन नंबर बी याद करेंगे, आवर्त सारणी कहते हैं। थर्टी सिक्स, पश्चिम की ओर प्रक्षेपित कोई आधनावेशित कण अल्फा कण किसी चुंबकीय क्षेत्र द्वारा उत्तर की ओर प्रक्षेपित हो जाता है, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा क्या होती है? तो दोस्तों छत्तीस का आंसर याद करेंगे ऑप्शन नंबर डी ऊपरी मुखी। जी हाँ, ऑप्शन नंबर डी होगा। नेक्स्ट है, चलिए सैंतीस है, विद्युत और चुंबकत्व में घना संबंध है, गहरा संबंध है, इसका पता किस वैज्ञानिक ने लगाया था? तो सैंतीस का आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी ओटोड ने। ऑप्शन नंबर सी याद करेंगे, बहुत ही बेटर क्वेश्चन दोस्तों। नेक्स्ट है, चलिए अड़तीस नंबर क्वेश्चन, जनसंख्या नियंत्रण के लिए स्त्रियों द्वारा अपनाई जाने वाली एक सरल यांत्रिक विधि कौन है? दोस्तों ये रिपीट हो रहा है दोस्तों, तो अड़तीस का हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी कॉपटी होता है दोस्तों, कॉपटी जो कि स्त्रियों के लिए होता है। उनतालीस, लैंगिक जनन संचारित रोग हर्पिस है। दोस्तों उनतालीस का आंसर होगा क्या? ऑप्शन नंबर बी वायरस जनित रोग, वायरस जनित option number B correct answer होगा। पर क्वेश्चन है, मनुष्य में कितने जोड़े गुण सूत्र पाए जाते हैं दोस्तों? इसमें से कोई ऑप्शन नहीं होगा दोस्तों, तेईस होते हैं स्त्रियों में, तेईस होते हैं पुरुष में, कुल मिलाकर दोस्तों छियालीस गुण सूत्र होते हैं। ठीक है, इसमें नहीं दिया दोस्तों, छियालीस आएगा तो मारिएगा हैं, ठीक है ना। तो इकतालीस का आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी समवृत्ति अंग होते हैं। परिनालिका में धारा प्रवाहित होती है तो यह प्रदर्शित करता है। तो दोस्तों बयालीस का आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए चुंबकीय गुण। नेक्स्ट है तिरालीस, गर्म जल प्राप्त करने के लिए हम सौर जल तापक का उपयोग किस दिन नहीं कर सकते हैं? तो दोस्तों किस दिन नहीं कर सकते हैं? ऑप्शन बी होगा बादलों वाले दिन। ऑप्शन नंबर बी दोस्तों करेक्ट आंसर। बिल्कुल भी यौगिक निर्मित करती है, यह यौगिक जल में विलेय है, यह तत्व क्या हो सकता है? ठीक है, चौवालीस का आंसर होगा option number A calcium, calcium को बोलते हैं सी ए। कार्ब। चलिए पैंतीस है, खाद्य पदार्थ डिब्बों पर जिंक के बजाय टीन का लेप क्यों होता है? तो दोस्तों पैंतालीस का आंसर आराम से याद करेंगे ऑप्शन नंबर सी टीन के अपेक्षा जिंक अधिक अभिक्रियाशील है। कौन विद्युत का सर्वोत्तम सुचालक होता है? दोस्तों छियालीस का आंसर दोस्तों फटाफट दीजिए ऑप्शन नंबर बी ए जी। ठीक है, चांदी होता है दोस्तों, option number B correct answer होगा। ठीक है ना, यहाँ पर दोस्तों सी यू को कॉपर बोलेंगे, ए जी को चांदी बोलेंगे, एल को एल्युमिनियम बोलेंगे, एफ को लोहा बोलेंगे। सेवन है, इथेन का आणविक सूत्र सी टू एच सिक्स है, इनमें से कौन होगा? ठीक है, तो सैंतालीस का आंसर होगा ऑप्शन बी सात संयोजक आबंध, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है, इनमें से कौन सा यौगिक ईंधन के रूप में इस्तेमाल किया जा सकता है?
तो दोस्तों अड़तालीस का आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए इथेनॉल का। पचास है, जितनी ऊर्जा स्रोत हम उपयोग में लाते हैं उनमें से अधिकांश सौर ऊर्जा को निरूपित करते हैं, जिनमें से कौन सा स्रोत अंततः सौर ऊर्जा का व्युत्पन्न नहीं है? ठीक है ना, तो उनचास का आंसर दोस्तों आपके सामने है ऑप्शन नंबर सी नाभिकीय ऊर्जा। ठीक है ना, पचास नाभिकीय ऊर्जा प्राप्त करने हेतु आवश्यक क्या है दोस्तों? जी हाँ, पचास का आंसर याद करेंगे ऑप्शन नंबर बी यूरेनियम। जीन शब्द किसने प्रस्तुत किया दोस्तों? इक्यावन का आंसर क्या होगा? जी हाँ, जीन शब्द जो है जोहानसन ने किया था, ऑप्शन नंबर ए होगा दोस्तों। नेक्स्ट है, मेंडल के एक प्रयोग में लंबे मटर के पौधे जिनके बैंगनी पुष्प थे का संकरण बौने पौधे जिनके सफेद पुष्प थे से कराया गया। इनकी संतति के सभी पौधों में पुष्प बैंगनी रंग के थे परंतु आधे बौने थे। इससे कहा जा सकता है कि लंबे जनक पौधों की आनुवंशिकता रचना थी। ठीक है ना, तो यहाँ पे कौन आंसर होगा दोस्तों? जी हाँ, आपके सामने फोल पिकअप दिया हुआ है। तो दोस्तों बावन का होगा ऑप्शन नंबर सी, एक बड़ा रहेगा टी एक छोटा रहेगा, उसके बाद डब्लू डब्लू होता है ऑप्शन नंबर सी। समजात अंगों का उदाहरण है। तो दोस्तों समजात अंगों का जो उदाहरण है क्या होगा? हमारा हाथ था कुत्ते का अग्रपाद, हमारे दांत तथा हाथी के दांत, ठीक है, आलू एवं घास की ऊपरी भूस्तारी और डी में सभी। तो ध्यान दीजिएगा समजात अंगों का उदाहरण है दोस्तों। देखिए ऑप्शन नंबर ए तो सही है, समजात जी हाँ हमारा हाथ था कुत्ते का अग्रपाद ये तो सही है, हमारे विकासीय दृष्टिकोण से हमारी किससे अधिक समानता है? तो दोस्तों चौवन का आंसर क्या होगा? बिल्कुल ऑप्शन नंबर बी चिंपैंजी से दोस्तों। कौन जैव अनिम्नीकरणीय पदार्थ है? ठीक है ना, तो दोस्तों पचपन का आंसर होगा option number A DDT, DDT option number A याद करेंगे। नेक्स्ट है, जीव दरमियान ऊर्जा स्रोत का उदाहरण निम्न में से कौन नहीं है? तो दोस्तों छप्पन का आंसर क्या होगा? बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी होगा नाभिकीय ऊर्जा। कार्य करता है भाई, जी हाँ बिल्कुल आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी सात दशमलव जीरो से सात दशमलव आठ के बीच में ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट, कौन सी गैस उत्सर्जित होगी जब धातुएं जल के साथ अपक्रिया करेंगी? यानी आपको बताना है कि जब धातुएं जल के साथ अपक्रिया करती हैं तो कौन सा जो है गैस निकलता है, कौन सा गैस बनता है दोस्तों? तो अंठावन का होगा ऑप्शन नंबर सी हाइड्रोजन, जिसको बोलते हैं एच टू। उनसठ इलेक्ट्रॉन के हस्तांतरण से बने यौगिक को क्या बोलते हैं? तो दोस्तों उनसठ का बी होगा वैद्युत संयोजी, ठीक है ना। आइए नेक्स्ट साठ, संगमरमर का रासायनिक सूत्र क्या होता है दोस्तों? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में देखने को मिलेगा। ऑप्शन नंबर ए होगा C A C O three, option number A correct. T one, copper चूर्ण को वायु में गर्म करने पर उसके सतह पर कॉपर ऑक्साइड की एक परत जम जाती है, इस परत का रंग कैसा होता है? ठीक है ना, तो 61 का आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी काला दोस्तों। नेक्स्ट है, अभिक्रिया C O plus H two dash C U plus H two O में किसका अपचयन होता है? तो दोस्तों बासठ का बी होगा सी यू ओ का, ठीक है, option number B. Sixty three, ozone परत पाई जाती है। दोस्तों तिरसठ का आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए स्ट्रेटोस्फीयर में ऑप्शन नंबर ए होगा दोस्तों करेक्ट। क्या होगा? बिल्कुल ऑप्शन नंबर बी शैवाल जलीय कीट हाइफल देखिए मछली, ऑप्शन नंबर बी होगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर दोस्तों याद करेंगे आप पैंसठ का आंसर क्या होगा, बिल्कुल बोल सकते हैं ऑप्शन नंबर डी होगा दस। छाछठ, एसिटिक अम्ल का तनु विलयन के बारे में कौन सा अवलोकन सत्य है? तो छाछठ का आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यह सिरका सी गंध होता है, ऑप्शन नंबर ए। सड़सठ, एल्कोहल में उबली पत्ती पर आयोडीन विलयन की कुछ बूंदें डालने पर पत्ती का रंग हो जाता है। दोस्तों सड़सठ का हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, क्या? जी हाँ दोस्तों, नीला से काला। अड़सठ है, निम्न में से कौन से समूह में केवल जैव निम्नीकरण पदार्थ होता है दोस्तों? तो अड़सठ का क्या होगा? ऑप्शन बी होगा घास, लकड़ी तथा प्लास्टिक। चलिए नाइन, कोयला और पेट्रोलियम किस तरह की ऊर्जा के स्रोत दोस्तों? उनहत्तर का क्या होगा? बिल्कुल ऑप्शन बी होगा अनवीकरणीय दोस्तों। नेक्स्ट है, ऊर्जा के गैर परंपरागत स्रोत कौन कौन है दोस्तों? सत्तर का हो जाएगा ऑप्शन डी सभी होगा, सौर ऊर्जा, भूतापीय ऊर्जा, पवन ऊर्जा दोस्तों। पीएच मान कितना होता है दोस्तों? तो इकहत्तर का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी सात। नेक्स्ट है, निम्नांकित में से कौन लवण है दोस्तों? लवण मतलब नमक, ऑप्शन सी होगा के टू एस ओ फोर, ठीक है, या बोल सकते दोस्तों इसमें ऑप्शन आ जाएगा एन ए सी एल, तो ये भी हो जाएगा। तो अधातु बताना आपको, तिहत्तर का आंसर होगा दोस्तों, याद कीजिए कार्बन अधातु होता है। नेक्स्ट है, इनमें से कौन सा उपधातु है? चौहत्तर का क्या होगा ऑप्शन सी दोस्तों, जी ई। चलिए उनासी है, कूटपाद किसमें पाया जाता है? तो उनासी का हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी अमीबा में। नेक्स्ट है, प्रकाश संश्लेषण होता है दोस्तों, तो प्रकाश संश्लेषण जो है ऑप्शन नंबर बी दिन में होता है दोस्तों, ऑप्शन नंबर बी सही आंसर है। तो और ये आपको 18 फरवरी के फर्स्ट और सेकंड सेटिंग में दोस्तों मिलेगा ही मिलेगा। मिलते हैं साइंस के और वीडियो दोस्तों लेकर के नेक्स्ट वीडियो में, तो धन्यवाद, जय हिंद। वीडियो पसंद दोस्तों लाइक भी कीजिए, जाते हैं दोस्तों, और चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कीजिए।